शाजामपूर भले ही कोरोना मुक्त हो गया है लेकिन उसकी दहशत लगातार अभी भी बरकरार है जिस जगे पर विदेशी नागरिक कोरोना पाश्टी मिला था उस इलागे को पूरी तरह से सील कर दिया गया है किस तरह के हालात हैं इसका जाजा लिया हमारे सैयोगी सिमरंजी सिंग ने शायापूर में एक मातर मरीज मिला था जो की इसी शेतर से मिला है यहाँ पर हम इस समय खड़े हैं उसके बाद से इस पूरे इलाके को यहाँ से सील कर दिया गया है यहाँ पर फुलिस लगतार मुस्तैदी के साथ डूटी कर रही है आपको बता दें कि इस शेतर से फुल नौव विदेशी मिले थे जिनमें से एक में कोरोना की पुष्टी हुई थी जिसको यहाँ सायापूर मेडिकल कॉलेज में आइजोलेट किया गया उसको बाद में बर पूरी तरीके से अब उसकी रिकोर्ट नेगटिव आज़की लेकिन उसके बावजूद भी बात में भी यहाँ पर पूरी मुस्तैदी के साथ पूरा एरिया यहां पर सील कर दिया गया है इस शेतर में मरीज मिलने के बाद में इस पूरे एरिये की वाकाइदा मेडिकल पूरी तरीके से शील किया और लोगं को निकलने की इस पास यहां पास नुखिया कराई गए है हम आपको बता दें कि विशन भी लगातार अपील कर रहा है आप लोगों से कि आप लोग अपने अपने घरों में रहें बेवज़े घरों से बिलकुल बाहर ना निकलें क्योंकि एक मात उपाई यही है कि लागडाउन का सही तरीके से बालन किया जाए ताकि कोरोना जैसी महा मारी से बचा जा सके लगातार जिला प्रसासन भी सभी से अपील कर रहा है कि बेवज़े घरों से बाहर ना निकलें आप देख पा रहे हैं कि इस शेत्र में पुलिस मुस्ताइदी के साथ जूटी का निर्वाहन कर रही है और कोई भी यहां से बाहर नहीं आ रहा है ना ही कोई जा पा रहा है आपको बता देख यह वो शेत्र है इस यहां पर कोरोना का एक मरीज मिला था इस शेत्र के दाइरे को इस शेत्र से सील कर दिया गया जिसमें किसी को भी आने जाने की इजाज़त नहीं है साय यहां पुर्स मिशन 24 x 7 के लिए वीडियो जन्रेक बल्जी सिंग के साथ सिम्राइन जी सिंग